नमस्कार। कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक, प्रश्न सात है। X अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो दो कोमा माइनस पाँच और माइनस दो कोमा नौ से समदूरस्थ हैं। तो सबसे पहले बच्चों देखिए, हम इस प्रकार से x अक्ष और y अक्ष बनाते हैं। आपको पता है कि ये x अक्ष है और ये y अक्ष है, ये शून्य है। तो देखिए सबसे पहले हम दो बिंदु ले रहे हैं, दो कोमा माइनस पाँच, यानी x की तरफ को दो और y की तरफ को माइनस पाँच, ये कहीं इस प्रकार से इस तरीके से यहाँ एक बिंदु होगा। और दूसरा है माइनस दो कोमा नौ, यानी x minus दो वाई नौ, यानी ये बिंदु कहीं यहाँ जाकर कहीं होगा। ठीक है बच्चों। और x अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो इन दोनों से बराबर दूरी पर हो, यानी x अक्ष पर, x अक्ष है ये, इस पूरे अक्ष पर कहीं पर एक बिंदु होगा जो इन दोनों से बराबर दूरी पर होगा। हम मान लेते हैं कि वो बिंदु यहाँ कहीं होगा जो इससे उतनी दूर है जितना दूर इससे है। ठीक है बच्चों, तो इस बिंदु को माना A, इस बिंदु को मानो B, और यह बिंदु हो गया मान लीजिए P। ठीक है बच्चों, तो देखिए ये हो जाएगी दूरी AP और ये दूरी हो जाएगी PB, और AP और PB बराबर होने चाहिए। यही मतलब हुआ ना कि इस बिंदु से AB उतनी दूर है जितना B है, इसका मतलब AP बराबर PB होगा, राइट। तो इसे लिखना कैसे है देखिए, मान लो वह बिंदु है P और इसके निर्देशांक क्या होंगे। देखो ये x अक्ष पर कहीं है, इसका मतलब कुछ ना कुछ होगा x में, लेकिन y की तरफ ना इधर है ना इधर है। अगर ये x अक्ष पर है इसका मतलब इसका y निर्देशांक ज़ीरो होगा। ये बात हमेशा याद रखना, यदि कोई बिंदु x अक्ष पर है तो y निर्देशांक ज़ीरो होगा, यदि कोई बिंदु y निर्देशांक पर होता तो उसके लिए x निर्देशांक ज़ीरो होता। अभी इसके लिए y निर्देशांक ज़ीरो है तो इस बिंदु के जो निर्देशांक होंगे वो होंगे x कोमा ज़ीरो। ठीक है बच्चों, अब क्वेश्चन के हिसाब से जितना AP है उतना ही PB होगा, यानी AP बराबर होगा PB के। अब दूरी सूत्र के अनुसार हम AP और PB निकाल देते हैं। और रूट AP, A से P, मैं सबसे पहले A के कोऑर्डिनेट्स लिख रहा हूँ। A है दो कोमा माइनस पाँच, दो कोमा माइनस पाँच, और B के निर्देशांक हैं माइनस दो कोमा नौ, और P के निर्देशांक हैं x कोमा ज़ीरो। ठीक है बच्चों, तो आइए देखते हैं। AP x minus दो का होल स्क्वायर Whole square. मैं इसको थोड़ा जूम कर रहा हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। Plus y two minus y one का होल स्क्वायर, देखिए वाई टू है ज़ीरो माइनस माइनस पाँच का होल स्क्वायर, ज़ीरो माइनस फार्मूले वाला और एक माइनस यहाँ भी है, माइनस पाँच, इसके साथ फ्लावर ब्रैकेट लगा देते हैं, इसका स्क्वायर। ये बराबर होगा पी बी के, पी बी फिर से रूट दूरी सूत्र के लिए x माइनस माइनस टू इसका whole square plus zero minus nine का होल स्क्वायर होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, इसे हमें हल करना है। अब देखिए ध्यान से, रूट के अंदर x minus two का whole square, a square, a minus b whole square, a square minus two a b, two into x, two x into two, four x, plus b square, b square है टू का स्क्वायर यानी फोर, प्लस यहाँ देखिए minus into minus plus, zero plus पाँच हो गया पाँच, पाँच का स्क्वायर होगा पच्चीस, बराबर। यहाँ यदि हम देखें तो यह है x minus into minus plus, root के अंदर x प्लस टू का whole square plus zero minus nine होता है माइनस नाइन, माइनस नाइन का स्क्वायर माइनस का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर इक्यासी। अब बच्चों ध्यान से देखिएगा, ये पूरी रकम भी रूट के अंदर है, ये पूरी रकम भी रूट के अंदर है, ठीक है। तो squaring both sides, squaring both sides, दोनों साइडों का स्क्वायर करने से, दोनों साइडों का वर्ग करने से क्या होगा, रूट का वर्ग होगा खत्म रूट, रूट का वर्ग यहाँ होगा, ये भी खत्म रूट, ठीक है बच्चों। तो इससे क्या होगा, रूट से रूट खत्म हो जाएगा, बाकी यहाँ बच गया एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस चार प्लस पच्चीस होता है प्लस उनतीस, या इसको अभी हम प्लस चार प्लस पच्चीस ही रहने देते हैं, क्यों मैं अभी आपको बता देता हूँ। इसी प्रकार से रूट तो ख़त्म हो गया, a plus b whole square होता है a square plus two a b plus two का स्क्वायर होता है फोर प्लस एट्टी वन। अब ध्यान से देखना बच्चों, बड़े ध्यान से देखना, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर cut गया। उसके बाद यहाँ प्लस चार है, यहाँ भी प्लस चार है, ये भी कट गया। अब क्या बचा वो हम लिख लेंगे।
एक्स वाली रकमें इधर ले आओ, बिना एक्स वाली उधर। यहाँ पहले से लिखा है माइनस चार एक्स, यहाँ प्लस चार एक्स ये है, जब ये उधर जाएगा तो ये भी हो जाएगा माइनस चार एक्स। यहाँ पर इक्यासी है, पच्चीस यहाँ प्लस का है, उधर जाके हो जाएगा माइनस का। ठीक है बच्चों, माइनस चार एक्स माइनस चार एक्स हो गया माइनस आठ एक्स, और यहाँ हो गया इक्यासी माइनस पच्चीस। ग्यारह में से पाँच निकाले छः, सात में से दो निकाले पाँच, ठीक है, एक्स आ गया छप्पन, माइनस आठ इसके साथ गुना हो रहा है, इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा, माइनस ऊपर लग गया, आठ नीचे। अब आठ एकम आठ, आठ साते छप्पन, यानी कि x आ गया माइनस सात, x आ गया है माइनस सात। तो इसका मतलब वह बिंदु है, हमने शुरू में दिखा था, वह बिंदु है x कोमा ज़ीरो, यानी x कोमा ज़ीरो, और x कोमा ज़ीरो का मतलब x की जगह लिख दो माइनस सात कोमा ज़ीरो। तो ये वह बिंदु है जो कि दो कोमा माइनस पाँच और माइनस दो कोमा नौ से समदूरस्थ होगा। तो हमने क्या किया, एक बिंदु लिया जो दो बिंदुओं से समदूरस्थ है, दूरी सूत्र से यह दूरी इसके बराबर होगी, दूरी सूत्र लगाया, रूट से रूट काट दिया, बाकी जो x में रकमें थी उनको हल करके x का मान निकाला। X का मान ही हमने देख लिया कि हमारा जो बिंदु था x कोमा ज़ीरो था, तो x आया माइनस सात, तो हमारा बिंदु है माइनस सात कोमा ज़ीरो। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से यह प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। यदि आप इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखना चाहते हैं तो हमारे बाकी वीडियोस को भी देखिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।